अध्याय चार, श्लोक बत्तीस, भगवत गीता। एवं बहुविधा यज्ञा वितता ब्रह्मणो मुखे कर्मजान् विधितान् सर्वान् एवं ज्ञात्वा विमोक्ष्यसे। अनुवाद। विभिन्न प्रकार के इन सभी यज्ञों का वर्णन वेदों में किया गया है। इन सबको शरीर, मन तथा इंद्रियों की क्रिया द्वारा ही उत्पन्न होने वाला समझो। इस प्रकार तत्व से जानकर इनके अनुष्ठान द्वारा तू कर्म बंधन से सर्वथा मुक्त हो जाएगा। व्याख्या। योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे थे कि इन सब यज्ञों को करते हुए जो मनुष्य निष्काम भाव से कर्म करके एक साक्षी बन जाते हैं, वे मुक्त हो जाते हैं। इस श्लोक द्वारा श्री कृष्ण यज्ञ के बारे में अभी तक उन्होंने जो कुछ कहा है उसका समापन कर रहे थे। श्री कृष्ण कह रहे थे निष्काम भाव से, किंतु साधारणतः मनुष्य केवल सकाम भाव से कर्म करते हैं। मनुष्य का अनुभव केवल अपनी कामनाओं के कारण उत्पन्न होता है। मानव जीवन एक यज्ञ है। यदि कोई इसे निष्काम भाव से जी सके तो मुक्ति के द्वार अपने आप खुल जाते हैं। इस श्लोक में ब्रह्मणो मुखे का अर्थ है ब्रह्मा के मुख से। ब्रह्म अर्थात परमात्मा, जिन्होंने सदा अपनी बात किसी और के मुख का उपयोग करके ही कही है। जिनके मुख का उपयोग ब्रह्म ने किया है, उन योगियों ने अपना संपूर्ण जीवन ब्रह्म को समर्पित किया है। वेदों में जो ज्ञान है वह ब्रह्म के मुख से निकला है। वेदों का अर्थ ही ज्ञान होता है। समस्त पृथ्वी पर ऐसी अनंत ज्ञान की संहिताएं हैं जो इस तरह से ब्रह्म के मुख से निकली हैं। मुख अलग-अलग होते हैं, भाषाएं भी अलग-अलग होती हैं, सभ्यताएं भी अलग-अलग होती हैं, किंतु सभी योगी जन उस एक वाणी को पहचान ही लेते हैं। वेदों का अर्थ होता है जो ब्रह्म ज्ञान जानने वालों ने कहा। जिसने ब्रह्म ज्ञान जाना वह स्वाभाविक रूप से ब्रह्म से एक हो जाएगा। जो ब्रह्म से एक हो गया हो उसका मैं नष्ट हो चुका होगा। इस कारण वह स्वयं नहीं बल्कि परमात्मा की वाणी बोल रहा होगा। वेदों को अपौरुषेय कहते हैं, जिसका अर्थ यह नहीं होता है कि स्वयं ब्रह्म द्वारा रचे गए हैं, क्योंकि परमात्मा द्वारा तो इस सृष्टि की हर वस्तु का सृजन हुआ है। इसलिए अलग से वेदों को ब्रह्म द्वारा रचे हुए कहने की तो आवश्यकता ही नहीं थी। यहाँ अपौरुषेय का अर्थ है कि ऐसे योगी के भीतर पुरुष विदा हो गया है तथा उनके भीतर अपुरुष स्थित हो गया है। ऐसे स्थित प्रज्ञा योगी के हाथ जिनके द्वारा उन्होंने वेदों की रचना की है केवल एक माध्यम थे उस अपुरुष का, उस परमात्मा का पृथ्वी पर अपना ज्ञान प्रसार करने के लिए। जैसे कुरुक्षेत्र की रणभूमि में अर्जुन केवल श्री कृष्ण का एक माध्यम थे, धर्म की स्थापना और अधर्म के नाश के लिए यदि शास्त्रों में कहीं भूल चूक हुई है तो वे केवल इस कारण हुई है कि जो योगी जन ब्रह्म की वाणी बने थे, वे अपने भावों को बीच में ले आए हैं, क्योंकि वेदों की वाणी को अधिकतर केवल भारतवर्ष तक सीमित रखा जाता है, परंतु ज्ञान की तो सीमा ही नहीं होती है। इस कारण इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण ने ब्रह्मणो मुखे शब्द का उपयोग किया है, क्योंकि ब्रह्म के मुख से निकले ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है।